आईफा अवार्ड 2020 का आयोजन मध्य प्रदेश के भोपाल और इंदौर में होने जा रहा है। सलमान खान 3 फरवरी को भोपाल में इसकी घोषणा करेंगे। साथ ही मुख्यमंत्री कमलनाथ के साथ मिंटो हॉल में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करेंगे। इस दौरान उनके साथ फ़िल्म एक्ट्रेस कैटरीना कैफ और दीपिका पादुकोण भी मौजूद रहेंगी। देखिए खास रिपोर्ट। मध्य प्रदेश में पहली बार आईफा अवार्ड होने जा रहा है। आईफा अवार्ड 2020 की तैयारियाँ तेज़ी से चल रही हैं। अवार्ड कब और किस जगह होगा, इस बात का ऐलान मुख्यमंत्री कमलनाथ, बॉलीवुड के दबंग सलमान खान, फ़िल्म एक्ट्रेस कैटरीना कैफ, दीपिका पादुकोण के साथ मिंटो हॉल में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इसकी घोषणा करेंगे। आईफा 2020 का आयोजन 27 से 29 मार्च के बीच कराया जाना है। एक दिन भोपाल और बाकी आयोजन इंदौर में होना है। आईफा अवार्ड में 400 से अधिक फ़िल्म कलाकार समेत पूरी फ़िल्म इंडस्ट्री से 5000 से ज़्यादा लोग शिरकत करेंगे। आयोजन के लिए नेहरू स्टेडियम लगभग तय है।
मुंबई से बाहर दुनिया में कहीं लंदन में तो कहीं न्यूयॉर्क में आईफा अवार्ड होता रहा है। अब भोपाल और इंदौर में मध्य प्रदेश में होगा। सारी दुनिया जानेगी कि ये भोपाल है, ये इंदौर है और ये मध्य प्रदेश है, यहाँ आईफा अवार्ड हो रहा है। तीन तारीख को मुख्यमंत्री जी तीन बड़े कलाकार सलमान खान, अभिनेत्री दीपिका पादुकोण और कैटरीना कैफ जो भोपाल आ रहे हैं, उनके साथ उनकी मीटिंग भी होगी और एक प्रेस को भी संबोधित करेंगे।
आयोजन कंपनी विस्क्राफ्ट ने होलकर स्टेडियम और दिल्ली कॉलेज की लोकेशंस भी देखी है। आईफा अवार्ड समारोह का प्रसारण दुनिया के 90 देशों में किया जाएगा, जिस पर 30 करोड़ रुपए व्यय होंगे। तीन दिन का ये समारोह एक दिन भोपाल और दो दिन इंदौर में होगा। पहला आईफा अवार्ड समारोह 2000 में लंदन में आयोजित किया गया था, लेकिन मुख्यमंत्री कमलनाथ के रिश्ते और उनकी ताकत की बदौलत मध्य प्रदेश में पहली बार ये बड़ा अवार्ड होने जा रहा है। Bureau report, MP news, Bhopal.